एडवोकेट भूदेव महानंदिया का अभिवादन स्वीकार कीजिए। साथियों, आप देख रहे हैं voice of people, voice of Bahujan. 2014, 2019 जो दो इलेक्शन का स्थिति अब नहीं है। सोशल मीडिया में जैसे वायरल हो रहा है, जब गोदी मीडिया भारतवर्ष में सरकार का गुणगान गान करने लगा, सरकार का पैर चाटने लगा, तब से सोशल मीडिया एक्टिव हो चुका है। भारत सरकार को सोशल मीडिया को कंट्रोल करने के लिए उतना ताकत नहीं है जितना गोदी मीडिया को वो कंट्रोल करता है। इसीलिए RSS खेमे में tention है, BJP की खेमे में tention है। BJP का करतूत सोशल मीडिया का द्वारा सामने आ चुका है। हर दिन सरकार का जितने भी योजना है उनका पर्दाफाश हो रहा है। इसीलिए RSS tention में आ चुका है। मोदी चेहरा और मोदी म्यूजिक 2024 में काम करने वाला नहीं है, ये बात RSS प्रमुख जान चुके हैं। साथियों, आप सबको पता है भारत एक ग्रामीण देश है। सिक्स लाख से ज्यादा गाँव बसता है भारतवर्ष में। आज तक कोई भी पॉलिटिकल पार्टी का पकड़ ग्रामीण सेक्टर में मजबूत नहीं है। खास करके BJP का पकड़ सिर्फ ही सिर्फ टाउन में है, सिटी में है, गाँव में नहीं है। RSS वक्त ऐसा था, ऐसे दावा कर रहा था, सिक्स लाख विलेज में उनका शाखा है, हर पंचायत में उनका स्कूल है, हर गाँव में उनका संगठन है। लेकिन आज इतने बड़ा संगठन का मुखिया को tention क्यों है? क्योंकि पहला जैसा नहीं है अब आपका RSS। RSS यानी मोदी का द्वारा कंट्रोल और BJP यानी मोदी जी का द्वारा कंट्रोल। वक्त था आरएस RSS नीति का पाठ पढ़ा रहा था जब वो ओपोजिशन में था, करप्शन का खिलाफ था। आज ऐसा नहीं है। जब आप फाइल खुल के देखेंगे, BJP का सैकड़ों नेता करप्शन में डूबे हुए हैं।
जितने भी भारतीय हैं और भारत का ग्रामीण भारत आज साइलेंस है, खामोश क्यों है? जब RSS का कार्यकर्ता ग्रामीण भारत में घुमा करते थे, उन्हें राजा की तरह सम्मान मिला करता था। आज गाँव में RSS को पूछने वाले नहीं है। प्रवेश शुक्ला का जो मूत पूरा भारत में फैल गया है। उन्होंने मध्य प्रदेश में ट्राइबल लड़का का ऊपर पेशाब किया था। ये बात सोशल मीडिया में जैसे फैल गया, मध्य प्रदेश का सीएम तुरंत एक्शन में आ गए। सीएम एक्शन क्या करेंगे? वो मध्य प्रदेश का ट्राइबल BJP का ऑफिस घेराव कर रहे हैं। BJP वाले और RSS वाले आपको छुपाने के लिए, बचाने के लिए जोरदार कोशिश कर रहे हैं। आप गाँवों में RSS और BJP घुस नहीं पा रहा है। वक्त था ट्राइबल धर्म के नाम पर RSS और BJP को रिगार्ड देता था। 2014 में लगभग 30 परसेंट वोट ट्राइबल, ग्रामीण ट्राइबल का वोट BJP को मिला था। 2019 में 36 परसेंट ट्राइबल वोट BJP को मिला था, लेकिन अब ये वोट खिसक कर बहुजनों की तरफ जा रहा है और बहुजन का वोट कुंदन होके, यूनाइटेड होके बसपा की तरफ अपना मुंह मोड़ रहा है, फेस घुमा चुका है। इसीलिए RSS tention है। तमाम जितने भी पॉलिटिकल पार्टी बसपा को छोड़कर किसी का गांव में संगठन नहीं है। बसपा का संगठन गांव में होता है और गांव का दिल दिल्ली में नहीं है, भारत का दिल दिल्ली में नहीं है, भारत का दिल गांव में बैठता है। ये बात RSS अच्छी तरह समझ चुका है, ये बात BJP को भी समझ में आ गया है। लेकिन आप क्या करेंगे? ग्रामीणी भारत साइलेंस है। कोई भी पॉलिटिकल पार्टी आज तक सिक्स लाख गांव को कैप्चर कर नहीं पाया। बसपा ही ऐसा एक पॉलिटिकल पार्टी है, हर गांव में कोई ना कोई बसपा को और बसपा का कैडर घूम रहा है। RSS वक्त था कह रहा था सिक्स लाख विलेज में उनका संगठन है, सिक्स लाख विलेज में उनका कंट्रोल है, हर पंचायत में उनका स्कूल है। स्कूल और धर्म के नाम पर, सरस्वती शिशु मंदिर और धर्म के नाम पर वो भारत को जो कंट्रोल करने की जो इच्छा था, जो तमन्ना था, आज धराशायी हो रहा है। क्यों?
हर कोई गवर्नमेंट प्रोग्राम फेल है। जितना योजना, जन धन योजना BJP का फेल हो चुका है। स्वच्छ भारत योजना गाँव में नहीं गया है, ये धराशायी हो गया है। शौचालय योजना बिल्कुल फेल है, करप्शन हो गया है। जो ऑनलाइन अकाउंट पेमेंट का जो डिमडिमा, जो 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 एडवर्टाइजमेंट दिया जा रहा था, वो टाए टाए फुस है। RSS आप गाँव में जा घुस नहीं पा रहा है, वो प्रॉब्लम में आ चुका है और विलेज का लोग उनका मूड बदल दिए हैं। इसीलिए RSS ये जान चुका है मोदी म्यूजिक आप भारत में काम करने वाला नहीं है। गाँव में रेस्टोरेंट ज़ीरो हो चुका है। जब ऐसा वक्त था हर गाँव में शाखा लगाया करता था RSS. आज शाखा के लिए जब बुलाया जाता है लोग नहीं जा रहे। ये सोशल मीडिया का कमाल है। RSS का मुखौटा, RSS का चेहरा और BJP का मुखौटा लोगों का सामने आ चुका है। केंद्र सरकार ने सोच रखा था मीडिया को कंट्रोल करके भारत का ग्रामीण इलाके का लोगों का वोट पाँच किलो गेहूँ और राशन में ले जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है। क्यों विलेज में रिस्पॉन्स ज़ीरो हो गया है? टमाटर किलो 140, आप गेहूँ और राशन फ्री में दे सकते हैं, लेकिन गैस कौन देगा? कहाँ से खरीदेंगे? वेजिटेबल कहाँ से खरीदेंगे? दाल कहाँ से खरीदेंगे? ऑयल कहाँ से खरीदेंगे? कहाँ है पैसा? गाँव का लोगों का रोजगार छीना गया है। इसीलिए ज़ीरो रिस्पॉन्सिबिलिटी गाँव से आ रहा है RSS और BJP का संगठन को। सोशल मीडिया का माध्यम से धर्म का मतलब लोगों को समझ में आ चुका है। आप लोग ब्लाइंडली कोई भी धर्म को रिसीव नहीं कर रहे। इतना महँगा हो गया है, आप महँगाई में लोग का जिंदगी बर्बाद हो रहा है, क्योंकि ये रॉन्ग इकोनॉमिक पॉलिसी, भारत सरकार का रॉन्ग इकोनॉमिक पॉलिसी के कारण बढ़ती महँगाई, बढ़ती टैक्स से लोग तंग आ चुके हैं। इसीलिए 2024 24 इलेक्शन BJP का सर दर्द और RSS का tention है, क्योंकि एक बार BJP सत्ताहीन हो गया मतलब वो दोबारा और कभी भी सत्ता उन्हें मिल नहीं सकता। ये डर सता रहा है BJP को, ये डर भी सता रहा है संघ परिचालक को और RSS कार्यकर्ताओं को। RSS जान चुका है आदिवासी नाराज है RSS का ऊपर, शेड्यूल कास्ट नाराज है आदिवासी का ऊपर, ओबीसी उनका जो ब्लाइंड सपोर्टर थे, 100 में से 60% ओबीसी आज सोशल मीडिया का द्वारा अंबेडकर को जान चुके हैं। बाबा साहेब का मिशन घर घर तक जा रहा है। ऐसे ही और 2-3 साल कंटिन्यू चलेगा, भारत में बहुजन का राज होगा। लोग ये भी जान चुके हैं BJP ही कांग्रेस है, कांग्रेस ही BJP है। जो पॉलिसी कांग्रेस क्या करता था वही आज RSS कर रहा है। कांग्रेस का शासन में schedule caste, schedule tribe, OBC को जो अधिकार छीना गया था वैसे ही BJP का शासन में भी हो रहा है। इसीलिए लोग जान चुके हैं 2024 में BJP 100 से भी ज्यादा सीट ले नहीं पाएगा। महाराष्ट्र में BJP कमजोर हो चुका है, उड़ीसा में BJP का ताकत नहीं है, बंगाल में BJP का बिल्कुल क्षमता नहीं है, बिहार में BJP गया, यूपी में BJP मजबूती का साथ नहीं आएगा, क्योंकि ऐसा कयास लगाया जा रहा है यूपी इलेक्शन आते आते बहन मायावती जी और अखिलेश यादव दोनों मिलकर इलेक्शन लड़ेंगे। ये डर सता रहा है BJP को। समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी दोनों का गठबंधन यानी BJP का सफाया हो जाएगा यूपी में। पंजाब में भी ये BJP नहीं है, तेलंगाना में BJP नहीं है, छत्तीसगढ़ में BJP नहीं है, मध्य प्रदेश में BJP अब हारने वाला है। जैसे आक्रोश है एमपी में, एमपी का सीएम दलितों का या आदिवासियों का पैर धोने से भी वोट उन्हें मिलने वाला नहीं है, क्योंकि उनका पॉलिसी ही लोग को समझ में आ चुका है। 2024 बहुजन जहां जाएंगे वही सरकार होगा। ना कांग्रेस को क्षमता है सरकार बनाने के लिए, ना BJP को क्षमता मिलेगा सरकार बनाने के लिए। बहुजन जिसका साथ जाएगा वही ही गवर्नमेंट बनाएगा, क्योंकि सोशल मीडिया का कमाल है।
रफ्तार से सोशल मीडिया में अंबेडकर का विचार फैल रहा है और फूल रहा है, फल जल्दी ही मिलने वाला है। बहन मायावती जी खास करके बहुजन समाज पार्टी का जनाधार 2024 में बढ़ेगा, हरियाणा में बढ़ेगा, पंजाब में बढ़ेगा, तेलंगाना में बढ़ेगा, महाराष्ट्र में बढ़ेगा, यूपी में गवर्नमेंट बनेगा। कोई भी गोदी मीडिया ये बात नहीं बता रहा है। सोशल मीडिया में भी जितने भी बड़े बड़े सोशल मीडिया है, अजित अंजुम जी, अभिसार शर्मा जी, पुण्य प्रसून वाजपेयी जी, रवीश कुमार जी जैसे बड़े बड़े सोशल मीडिया ये भी बहुजनों के बारे में नहीं बता रहा है। फील्ड का रिपोर्ट ये बता रहा है, सोशल मीडिया का माध्यम से जैसे मुखर होके बहुजन, खास करके शेड्यूल कास्ट का लड़कों और लड़कियां मीडिया को, सोशल मीडिया को जैसे अपना हाथ में लिए है, अपना खर्चा करके बहुजनों का जो प्रचार प्रसार कर रहे हैं वो प्रशंसनीय है। ज्यादा नहीं, दो और तीन साल का अंदर भारतवर्ष में अंबेडकर मय हो जाएगा, चारों तरफ अंबेडकर का विचार छा जाएगा। जितना अंबेडकर का विचार छाएगा उतना बसपा को मजबूती का साथ फायदा मिलेगा। अभिसार शर्मा जी कभी भी बसपा के बारे में नहीं बताते हैं, पुण्य प्रसून वाजपेयी जी कभी भी बसपा के बारे में नहीं बताएंगे, रवीश कुमार जी कभी भी बसपा के बारे में नहीं बताएंगे, अजित अंजुम जी बसपा के बारे में नहीं बताएंगे, क्योंकि बसपा को थोड़ा भी हाईलाइट कर दिया गया तो बसपा गवर्नमेंट बना लेगा, ये लोग जानते हैं। इसीलिए ये दोनों, ये जितने ये सोशल मीडिया में रहने वाले कुछ लोग BJP कांग्रेस, BJP कांग्रेस नहीं तो और कुछ बताते रहेंगे, बसपा को नीचा ही दिखाएंगे। साथियों, आप देख रही है voice of people, voice of Bahujan. अभी तक हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो काइंडली सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और बहुजन मीडिया को बचाइए और आने वाला कल भारत का संविधान को बचाने के लिए मदद कीजिए।